हेलो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Moduler Fitting के बारे में बात करेंगे। जब हम इलेक्ट्रिकल शॉप पर Switch बोर्ड पर लगने वाली शीट या प्लेट खरीदने जाते हैं तो शॉपकीपर हमसे पूछता है कि कितने module की शीट या प्लेट आपको चाहिए। अगर हमें module नहीं पता है तो वो हमसे साइज पूछता है कि शीट का साइज क्या है। तो आज हम इस वीडियो में इसी डाउट को क्लियर करते हैं। दोस्तों, पहले मैं आपको module के हिसाब से बताऊंगा कि कितने module की शीट में कितने Switch Socket आते हैं। फिर मैं आपको शीट के साइज़ के हिसाब से बताऊंगा कि किस साइज़ की शीट में कितने Switch Socket आते हैं। तो देखिए, शुरू करते हैं। हमारा जो वन module होता है ये हमारे वन Switch के बराबर स्पेस कवर करता है। तो इसे हम कह सकते हैं कि हमारा एक module एक Switch के बराबर होता है। अब देखिए, जो हमारे टू module होते हैं वो हमारे टू Switch के बराबर होते हैं, या टू Switch जितना स्पेस वो कवर करता है। अब आपको पता होगा कि जो हमारा Socket होता है वो साइज में Switch से बड़ा होता है और दो Switch के बराबर वो जगह कवर करता है। तो यहीं पे देखिए, टू module में दो Switch फिट होते हैं या फिर टू module में एक Socket फिट होता है। जो हमारा एक Socket होता है वो टू module के बराबर स्पेस कवर करता है। अब मान लीजिए आपको एक शीट तैयार करनी है जिसमें आपका वन Switch है प्लस में वन Socket है, तो हमें कितने module की शीट चाहिए? इसके लिए देखिए, हमारा जो वन Socket है वो टू module कवर करता है और Switch वन module, तो इसके लिए हमें थ्री module की शीट चाहिए। अब मान लीजिए आपको एक बोर्ड तैयार करना है जिसमें आपने टू Switch और टू Socket लगाने हैं, तो इसके लिए हमें कितने module की शीट चाहिए? तो इसके लिए दोस्तों हमें सिक्स module की शीट चाहिए। दोस्तों, आपको समझ में आ गया होगा कि हमारा वन module जो होता है वो वन Switch के बराबर स्पेस कवर करता है, तो इसे हम one module is equal to one switch मान लेते हैं। ठीक है, तो अब देखिए, हमें जैसे सिक्स module की जो हमारी शीट है इसमें हम टू Switch और टू Socket इजीली फिट कर सकते हैं। दूसरा, अगर हम इसमें केवल एक Socket फिट करते हैं तो इसमें हमारे चार Switch आ जाएंगे। एक Socket रखते हैं तो इसके साथ में चार Switch हमारे इसमें फिट होंगे।
दोस्तों, इतना आपकी समझ में आ गया होगा। अब देखिए, हम साइज़ के हिसाब से शीट को जानेंगे कि किस साइज़ की शीट में कितने Switch Socket फिट होते हैं। दोस्तों, शीट का साइज़ शुरू हो जाता है तीन बाई तीन से। ये तीन बाई तीन क्या है? ये तीन इंच मल्टीप्लाई तीन इंच होता है, थ्री बाई थ्री। तीन बाई तीन की शीट में हमारा सिंगल या डबल module आता है, मतलब इसमें एक या दो Switch फिट हो सकते हैं। इसमें एक या दो Switch हमारे फिट हो सकते हैं। अगला साइज हमारा थ्री बाई फोर होता है, जिसे हम थ्री moduler sheet कहते हैं, या इसमें तीन Switch आ सकते हैं। इससे अगला साइज हमारा थ्री बाई फाइव होता है, जो फोर module होता है, या इसमें हम फोर Switch फिट कर सकते हैं। इससे अगला साइज हमारा तीन बाई आठ का आता है, थ्री बाई एट। ये जो शीट होती है थ्री बाई एट की, ये हमारी सिक्स moduler sheet होती है और इसमें हमारे सिक्स Switch आते हैं। इससे अगला जो साइज़ है वो थ्री बाई ट्वेल्व का है, इसमें हमारे एट Switch आते हैं, मतलब ये एट moduler sheet कहलाती है और इसमें हमारे आठ Switch फिट बैठ जाते हैं। दोस्तों, इन शीट के अलावा देखिए सिक्स बाई सिक्स की शीट होती है जो हमारी एट module होती है, इसमें एट स्विचेज आते हैं। दूसरा साइज हमारा सिक्स बाई एट का होता है जो ट्वेल्व module होता है, इसके अंदर बारह Switch आ जाते हैं। दोस्तों, इसके अलावा भी और कई साइज आते हैं शीट में, लेकिन ज़्यादातर दुकानदार अपने पास यही साइज़ रखते हैं और मोस्टली घरों में यही साइज़ की शीटें लगी होती हैं। ऑफिस हो गए, घर हो गए, कहीं भी आप देखोगे तो हमें यही साइज़ की शीटें हमें देखने को मिलेंगी। दोस्तों, अब आपकी समझ में आ गया होगा कि हमें कितने Switch Socket के लिए कौन सी शीट खरीदनी है, module के हिसाब से भी और साइज़ के हिसाब से भी। मैं आपको एक उदाहरण देता हूँ। मान लीजिए हमें एक बोर्ड तैयार करना है जिसमें हमें एक Socket लगाना है, साथ में चार Switch लगाने हैं।
जिसमें एक फ़ैन रेगुलेटर है। तो तीन Switch, एक फ़ैन रेगुलेटर और एक Socket हमें तैयार करना है। ये हमें एक बोर्ड तैयार करना है। तो इसके लिए हमें कितने module की शीट खरीदनी होगी? तो देखिए मैं दोनों बता देता हूँ। इसके लिए हमें सिक्स module की सीट हमें खरीदनी होगी, क्योंकि इसमें हमारे जो छह Switch हैं वो फिट हो जाते हैं। देखिए वन टू थ्री फोर और दो Switch की जगह हमारा Socket कवर करता है। और सीट का साइज आप देख सकते हैं, यहाँ पे थ्री बाई एट की शीट हमें साइज में चाहिए। दोस्तों इससे आप आसानी से पता कर सकते हैं कि आपको कितने Switch Socket के लिए कितने module की शीट चाहिए या साइज़ में कितने साइज़ की शीट चाहिए। दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। दोस्तों मेरी वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और अपने इस दोस्त Vinod Kumar Technician को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरी वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।